ये धोखे प्यार के धोखे, ये धोखे प्यार के धोखे, मैंने दिल पे सहे हैं रो रो के, किसी से कोई प्यार न करे, कि किसी से कोई प्यार न करे। हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं CKP स्टडी में मैं छोटू कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं। और आज का जो मेरा क्लास होगा भारत से हम क्या सीखे, जो कि ऑब्जेक्टिव हिंदी का, जो कि class 10th का हिंदी का part 3, जो कि पार्ट जो कि VVI 30 ऑब्जेक्टिव प्रश्न आप सभी के लिए लेकर आए हैं। तो दोस्तों आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कृपया सब्सक्राइब कर ऑल पे क्लिक कर लें, ताकि स्टडी से रिलेटेड मेरा कोई भी वीडियो होगा तो आपको मिलता रहेगा। ठीक है दोस्तों, thank you. मैं जो कि सीधा आप लोगों को चाहूँगा कि क्वेश्चन पे ले चलूँ, तो ठीक है चलते हैं क्वेश्चन पे। मेरा फर्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि मैक्स मूलर को विद्यार्थियों का वेदांती किसने कहा? तो जो मेरा ऑप्शन दिया हुआ है, ये जो मेरा फर्स्ट ऑप्शन में ए में है गांधी जी, बी में स्वामी विवेकानंद, डी में अंबेडकर और डी में जो कि है गुणाकर मूले। तो ये जो मेरा राइट आंसर होगा option number B Swami Vivekananda. Max Muller को विद्यार्थियों का वेदांती किसने कहा? Swami Vivekananda. Option number B मेरा करेक्ट आंसर है। Next question, question number two का रहा है कि दारिश नामक सोने, सोने के सिक्कों से भरा घड़ा किसने मिला था, किसे मिला था? तो ये जो मेरा राइट ऑप्शन दिया हुआ है, ए में हेकल, बी में हकर्स, सी में वैरन हिस्ट, हिस्टिंग, हेस्टिंग, डी में जो कि विलियम जोन्स। तो ये जो मेरा राइट आंसर होगा दो का, जो कि option number C Warren Hastings, Hastings जो कि है दारिश नामक सोने का सिक्कों से भरा घड़ा किसने मिला, किसको मिला था? बैरन को मिला था। ऑप्शन नंबर सी मेरा राइट आंसर है। Next question, question number three करा है कि मेघदूत नामक पुस्तक का अनुवाद मैक्स, मैक्स मूलर में किस भाषा में लिया? तो ऑप्शन ए में है ग्रीक भाषा में, बी में है लैटिन भाषा में, सी में है हिंदी भाषा में, डी में है जर्मन भाषा में। तो जो मेरा राइट आंसर होगा दोस्तों, जो कि ऑप्शन नंबर जो कि डी जर्मन भाषा में लिया गया था। ऑप्शन नंबर बी मेरा करेक्ट आंसर है। करा कि मेघदूत नामक पुस्तक का अनुवाद मैक्स मूलर, मैक्स मूलर ने में किस भाषा में किया था? तो जर्मन भाषा में किया था। ऑप्शन नंबर डी मेरा करेक्ट है। Next question, question number four कह रहा है कि संस्कृत भाषा और यूरोपियन भाषा का तुलनात्मक व्याख्यान किसने की, किसने दिया? तो ये जो मेरा ऑप्शन दिया हुआ है मैक्स मूलर ने या गुणाकर मूले ने या नालिक, नालिन विलोचन ने, डी में है जो कि अमर, अमरकांत ने। तो ये जो मेरा राइट आंसर होगा फोर का, जो कि option number A Max Muller ने दिया था। संस्कृत भाषा का यूरोपियन भाषा का तुलनात्मक क्या व्याख्या किसने किया था? मैक्स मूलर ने किया था। ऑप्शन नंबर ए मेरा करेक्ट आंसर है। Next question, question number five कह रहा है कि कठ और क्रेन, क्रेन उप, उपनिषद का अनुवाद मैक्स मूलर ने किस भाषा में किया? तो जो मेरा ऑप्शन दिया हुआ है ए में ग्रीक ने, बी में जर्मन ने, सी में हिंदी में, डी में लैटिन में। तो ये जो मेरा राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन, ऑप्शन नंबर जो कि मेरा फाइव का जो कि मेरा करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी जर्मन ने कंठ करा कि कठ और केन उपनि उपनिषद का अनुवाद मैक्स मूलर ने किस भाषा में किया था? तो जर्मन भाषा में वो किया था। ऑप्शन नंबर बी मेरा करेक्ट आंसर है। Next question question number six करा कि लिपजिंग विश्वविद्यालय में मैक्स मूलर ने किस भाषा का अध्ययन किया? तो मेरा ऑप्शन दिया हुआ ए में हिंदी का, बी में जर्मन का, सी में संस्कृत का, डी में उर्दू का। तो जो मेरा राइट आंसर है दोस्तों, जो कि सिक्स का जो मेरा राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी मेरा संस्कृत भाषा में जो कि किया था। ठीक है दोस्तों, ऑप्शन नंबर सी मेरा करेक्ट आंसर है। करा लिपचिंग विश्वविद्यालय में मैक्स मूलर ने किस भाषा का अध्ययन किया था? तो संस्कृत भाषा का, जो कि विश्वविद्यालय नालंदा में संस्कृत भाषा का अध्ययन किया था। ठीक है दोस्तों, next question question number seven करा है कि मैक्स मूलर की मृत्यु कब हुई? ऑप्शन दिया हुआ सोलह अक्टूबर उन्नीस सौ एक ईस्वी में, बी में है सोलह अक्टूबर उन्नीस सौ एक, सी में है चौबीस अक्टूबर उन्नीस सौ ईस्वी, डी में है अट्ठाईस अक्टूबर उन्नीस सौ ईस्वी। तो ये जो मेरा राइट आंसर होगा सेवन का ऑप्शन नंबर डी, जो कि होगा अट्ठाईस अक्टूबर उन्नीस सौ ईस्वी में मैक्स मूलर की मृत्यु हो गई थी, अट्ठाईस अक्टूबर उन्नीस सौ ईस्वी। ऑप्शन नंबर डी मेरा करेक्ट आंसर है। Next question question number eight करा कि पारदिशों के धर्म का क्या है? बौद्ध धर्म है, जैन धर्म है, वैदिक धर्म है या सर सरथुस्त धर्म है? तो ये जो मेरा राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी जर जरथुष्ट धर्म जो कि है, जो कि पारसियों का धर्म क्या था? जरथुष्ट धर्म था। ऑप्शन नंबर डी मेरा करेक्ट आंसर है। Next question question number nine है, करा कि जनरल जनरल कनिधम का संबंध किससे था? तो ऑप्शन ए में है वनस्पति विज्ञान से, बी में है भू विज्ञान से, सी में है जो कि पुरातत्व से, डी में है जो कि मनोविज्ञान से। तो जो मेरा राइट आंसर होगा नाइन का जो मेरा राइट आंसर है दोस्तों, जो कि ऑप्शन नंबर सी पुरातत्व से। जनरल कनिधम का संबंध किससे था? पुरातत्व से था। ऑप्शन नंबर सी मेरा करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर जो कि टेन कह रहा है कि एक सौ बहत्तर दारिस नामक सोने के किस किसका का किसका का घड़ा मिला कहा गया कहाँ मिला था? एक सौ बहत्तर दारिश नामक सोने का किसका घड़ा कहाँ मिला था? तो ऑप्शन ए में दिल्ली में मिला था या गांधीनगर में या वाराणसी में या श्रीनगर में। तो जो मेरा राइट आंसर होगा, ये जो घड़ा मिला था, जो कि दारिश नामक सोने का जो सिक्का का जो घड़ा मिला था, वो वाराणसी उत्तर प्रदेश में मिला था। ऑप्शन नंबर सी मेरा करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर इलेवन करा महारानी विक्टोरिया ने नाइट की उपाधि प्रदान की। ऑप्शन ए में दिया गया है मैक्स मुलर मैक्स मुलर को, अमर, बी में है अमरकांत को, सी में है बिरजू महाराज को, डी में है अशोक वाजपेयी। तो ये जो मेरा राइट आंसर होगा दोस्तों, जो कि इलेवन का मेरा राइट आंसर है मैक्स मूलर को। महारानी विक्टोरिया नाइट की उपाधि प्रदान किसने किया था? तो मैक्स मूलर को किया था। ठीक है दोस्तों, ऑप्शन नंबर ए मेरा करेक्ट आंसर है। Next question question number twelfth करा है कि नालंदा विश्वविद्यालय कहाँ पर स्थित है? नालंदा विश्वविद्यालय दोस्तों जो कि बिहार में है। ऑप्शन नंबर ए मेरा करेक्ट है, नालंदा जिला बिहार में नालंदा विश्वविद्यालय है। ठीक है दोस्तों, ऑप्शन नंबर ए मेरा करेक्ट है। Next question question number thirteen का रहा है कि निर्वंश विद्या का संबंध किससे था? निर्वंश जो विद्या का संबंध किससे था? ऑप्शन दिया हुआ है वनस्पति विज्ञान से या प्राणी विज्ञान से या मानव विज्ञान से या डी में अंतरिक्ष विज्ञान से। तो जो निर्वंश चौक का जो विद्या का संबंध किससे था? तो जो मेरा राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, मानव विज्ञान से निर्वंश विद्या का संबंध था। ऑप्शन नंबर सी मेरा करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 14 कह रहा है कि दारिश क्या है? ऑप्शन ए में है चांदी का प्राचीन कालीन सिक्का, बी में है सोने का प्राचीन कालीन सिक्का, डी में है एक देवता, डी में एक धर्म का ग्रंथ। तो ये जो मेरा राइट आंसर होगा दोस्तों 14 का, जो कि ऑप्शन नंबर बी मेरा करेक्ट है, सोने का प्राचीन कालीन सिक्का था। दारिश क्या था? सोने का प्राचीन प्राचीनकालीन सिक्का था। ऑप्शन नंबर बी मेरा करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 15 कह रहा है कि मैक्स मूलर का जन्म कब हुआ? ऑप्शन ए में है 6 सितंबर 1823 में, बी में है जो कि 6 अक्टूबर 1823 में, सी में 6 नवंबर 1823, डी में है 6 दिसंबर 1823। तो ये जो मेरा राइट आंसर होगा 15 का, जो कि ऑप्शन नंबर डी 6 सितंबर 1823 इसमें मैक्स मूलर का जन्म हुआ था। ऑप्शन नंबर डी मेरा करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 14 का रहा कि प्लूटो का प्लूटो प्लूटो का संबंध किस देश से है? देश से है। ऑप्शन ए में है इटली से, बी में है स्पेन से, सी में भारत से, डी में यूनान से। तो जो मेरा राइट आंसर होगा 16 का, जो कि ऑप्शन नंबर डी यूनान। करा प्लो, प्लो, प्लेटो का जो संबंध किस देश से है? यूनान से है। ऑप्शन नंबर डी मेरा जो कि करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 17 कह रहा है कि भारत से हम क्या सीखे कि रचनाकार कौन है? तो ऑप्शन ए में विवेकानंद, बी में मैक्स मूलर, सी में रविनाथ रविंद्रनाथ ठाकुर, डी में दयानंद सरस्वती। तो ये जो मेरा राइट आंसर होगा कि भारत से हम क्या सीखे कि रचनाकार होगा, तो ये जो मेरा राइट आंसर होगा दोस्तों, जो कि 17 का option number B Max Muller, option number B मेरा करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 18 कह रहा है कि शाहनामा का रचना रचना का रचना काल है। ए में है जो कि सातवीं आठवीं सदी से, दसवीं ग्यारहवीं सदी से, चौथी पाँचवीं सदी से या पाँचवीं छठी सदी से। तो ये जो मेरा राइट आंसर होगा दोस्तों 18 का, जो कि मेरा राइट आंसर होगा दसवीं ग्यारहवीं सदी में शाहनामा का रचना रचना काल है। ऑप्शन नंबर बी मेरा करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 19 कह रहा है कि संस्कृत का अग्नि शब्द लैटिन में किस रूप में मिलता है? तो ऑप्शन ए में है, ऑप्शन ए में है जो कि इग्निस, बी में है अग्निस, सी में इग्निस इग्नस, डी में है ओनिक्स। तो जो मेरा राइट आंसर होगा दोस्तों, जो कि 19 का जो मेरा राइट आंसर है ऑप्शन ऑप्शन नंबर सी मेरा करेक्ट आंसर है। कह रहा है कि इग्नस जो है संस्कृत का अग्नि शब्द लैटिन में किस रूप, कौन सा लैटिन संस्कृत में संस्कृत का इग्निस लैटिन का शब्द का उपयोग मिलता है, इसलिए ऑप्शन नंबर सी मेरा करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 20 कह रहा है कि हर्षक हर्षक थे एक वनस्पति वैज्ञानिक थे या भू या भूगर्भ शास्त्री थे, प्रावैज्ञानिक थे या पुरातत्वविद थे। तो जो मेरा राइट आंसर होगा दोस्तों, जो कि 20 का जो मेरा राइट आंसर होगा वनस्पति वैज्ञानिक हर्षक हकर्स कौन थे? एक वनस्पति वैज्ञानिक थे। ऑप्शन नंबर ए मेरा सही है, करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए। ठीक है दोस्तों, next question question number twenty one कह रहा है कि सर विलियम जोन ने भारत की यात्रा कब की की थी? तो ऑप्शन ए में उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में, बी में उन्नीस सौ सत्रह सौ पचास ईस्वी में, सी में है सत्रह सौ नब्बे ईस्वी में, डी में है सत्रह सौ तिरासी ईस्वी में। तो ये जो मेरा राइट आंसर होगा ट्वेंटी वन का जो मेरा राइट आंसर होगा दोस्तों, जो कि ऑप्शन नंबर डी सत्रह सौ तिरासी ईस्वी में सर विलियम जोन्स का भारत का यात्रा की थी। ऑप्शन नंबर डी मेरा करेक्ट आंसर है। Next question question number twenty two का रहा है कि कह रहा है कि मुंडा मुंडा किस देश की जाति है? मुंडा जो कि है ऑप्शन ए में है मंगोल, बी में चीन, सी में मुल्तान, डी में भारत। तो कह रहा है कि मुंडा किस देश की जाति है? तो ऑप्शन जो कि इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों ट्वेंटी टू का, जो कि ऑप्शन नंबर बी, मुंडा किस देश की राशि है? जो कि भारत की है। ऑप्शन नंबर डी मेरा करेक्ट आंसर है। Next question question number twenty three कह रहा है कि भारत से हम क्या सीखें, पाठ में नए सिकंदर विशेषण किसके लिए प्रयुक्त हुआ था? ऑप्शन ऑप्शन ए में है। हाँ तो मेरा तेईसवां क्वेश्चन कह रहा है कि भारत से हम क्या सीखे, पाठ में नए सिकंदर विशेषण किसके किसके लिए जो कि है प्रयुक्त है? तो जो मेरा राइट आंसर होगा दोस्तों, ये जो मेरा ऑप्शन ए में भारत के वीरों के लिए, बी में है जो कि यूरोप के वीरों के लिए, सी में युवा ऑरेंज अधिकारियों के लिए, डी में है उपयुक्त में से कोई नहीं। तो ये जो मेरा राइट आंसर होगा ट्वेंटी थ्री का जो मेरा राइट आंसर है दोस्तों, जो कि ऑप्शन नंबर सी मेरा करेक्ट है, युवा ऑरेंज अधिकारियों के लिए भारत में हम क्या सीखते हैं, पाठ में नए सिकंदर विशेषण युवा ऑरेंज अधिकारियों के लिए सीखते हैं, इसलिए ऑप्शन नंबर सी मेरा करेक्ट आंसर है। Next question question number twenty four करा भारत कहाँ बसता है? दिल्ली के आसपास या मुंबई के आसपास या शहरों में या गाँवों में, भारत कहाँ बसता है? तो जो मेरा राइट आंसर होगा दोस्तों ट्वेंटी फोर का जो मेरा राइट आंसर है, आप ये इजी क्वेश्चन है, आप इसका जो कि जवाब हमें कमेंट में देंगे, कमेंट में इसका जवाब मुझे देते देंगे, कमेंट में इसका जवाब मेरे को दे देंगे ताकि मैं आपको देख देख सकूँ कि आप लोग कितना मेहनत कर रहे हैं पढ़ाई स्टडी के पीछे। तो इसलिए इसका जवाब मैं छोड़ देता हूँ इसका आंसर। आप ये इजी क्वेश्चन है तो इसलिए आप इसका जवाब जो कि मुझे हर हर स्टूडेंट जो भी मेरे चैनल से पढ़ रहे हैं सबको कमेंट में जवाब मुझे देना है, तभी मैं समझ पाऊँगा कि आप लोग मेरे चैनल से पढ़ रहे हैं। Next question question number twenty five कह रहा कह रहा है कि मैक्स मूलर का जन्म कहाँ हुआ? मैक्स मूलर का जो जन्म हुआ था, ऑप्शन दिया हुआ है रत्ना रत्ना पार्क नेपाल में, या रेसाऊ रेसाऊ जर्मनी में, या बासी गठन अमेरिका में, डी में दिल्ली भारत में। तो जो मेरा राइट आंसर होगा ट्वेंटी फाइव का जो मेरा करेक्ट आंसर है, जो कि option number B Dessau Dessau Germany में होता है। ऑप्शन बी मेरा करेक्ट आंसर है। मैक्स मूलर का जन्म कहाँ हुआ था? जर्मनी में हुआ था, डेसाऊ के जगह का नाम है। ऑप्शन नंबर बी मेरा करेक्ट आंसर है। Next question question number twenty six करा है कि वैरन हेस्टिंग्स था, क्या था वो? भारत का गवर्नर था या फारस का जा? ये जो मेरा राइट आंसर होगा दोस्तों, जो कि वैरन हेस्टिंग्स था, जो कि एक भारत का जो कि गवर्नर जनरल था। ऑप्शन नंबर ए मेरा करेक्ट आंसर है।
Governor general. Option number A मेरा राइट आंसर है। ठीक है दोस्तों, अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन कह रहा है मैक्स मूलर के पिता का नाम क्या था? तो ऑप्शन ए में है जो कि हिल, जो कि बिलहेल मूलर, बी में है जो कि हेस्टिंगर मूलर, सी में है जॉनसन मूलर और डी में है पीलर, पीटर मूलर। तो ये जो मेरा राइट आंसर है दोस्तों, जो कि ट्वेंटी सेवन का जो मेरा करेक्ट आंसर होगा, जो कि ऑप्शन नंबर ए ए होगा। कह रहा है मैक्स मूलर का पिता का नाम क्या था? तो बिलहेल मूलर था। ऑप्शन नंबर ए मेरा राइट आंसर है। Next question, question number twenty eight का कह रहा है कि प्रयत्न मानव का अर्थ है। ए में है लघु मानव, बी में है महामानव, सी में प्राचीन मानव, डी में निबंध मानव, निर्धन मानव। तो ये जो मेरा राइट आंसर होगा ट्वेंटी एट का, जो कि ऑप्शन नंबर सी मेरा करेक्ट है, प्राचीन मानव। प्रयत्न मानव का अर्थ क्या है? प्राचीन मानव यानी भूतकाल की जो। Next question, question number twenty nine कह रहा है कि किसे वाराणसी के आसपास सोने के सिक्कों से भरा एक घड़ा मिला था? तो वो किसे मिला था? तो अभी उसके पीछे वाला जो कि क्वेश्चन में मैंने ये बताया था, तो एक बार मैं ऑप्शन से भी क्लियर कर दूंगा। बैरन हेस्टिंग हिल, जो कि विल्हेल्म मुलर, जो कि फ्रेडरिक मैक्स मुलर, इनमें से कोई नहीं। तो जो मेरा राइट आंसर होगा दोस्तों, किसे बारह किसे वाराणसी के आसपास सोने का सिक्का से भरा घड़ा किसे मिला था? तो बैरन जो कि हेस्टिंग्स को मिला था। ऑप्शन नंबर ए मेरा करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर आज का लास्ट क्वेश्चन होगा, क्वेश्चन नंबर थर्टीन कह रहा है, क्वेश्चन नंबर थर्टीन कह रहा है कि किसके अध्ययन क्षेत्र में भारत के कारण नवजीवन का संचार हो चुका था? तो ऑप्शन ए में है विधि विधि शास्त्र, बी में है जो कि नीति कथा, सी में है भाषा विज्ञान, जो कि डी में है दैवत विज्ञान। तो जो मेरा राइट आंसर होगा दोस्तों, जो कि ऑप्शन नंबर बी मेरा करेक्ट है, नीति कथा। ऑप्शन नंबर बी मेरा बिल्कुल राइट है। दोस्तों मैं जो कि वीडियो को यहीं पे समाप्त करता हूं। अगर आप मेरे चैनल से पढ़ रहे हैं तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर आगे शेयर करें, ताकि स्टडी से मेरा कोई भी फ्रेंड्स हैं आपके कोई भी हैं तो आप उनको शेयर करें, आप बताएं हमारे चैनल के बारे में कि यहाँ पे जो कि इस तरह का मैट्रिक का तैयारी कराया जा रहा है। हर एक सब्जेक्ट, हर एक हर एक सब्जेक्ट से मैं आपको जो कि क्वेश्चन लाऊंगा आपके सामने। आप बस पढ़ते रहिए, मेहनत करिए और ज़िंदगी को ज़िंदगी को सलाम कीजिए। जय हिंद, जय भारत।